दो फ्रेंड्स, Rubels Kitchen में आपका स्वागत है हैं मैं आज मैं यहां पर कस्टरड रसमलाई बना रही हूँ और कस्टरड रसमलाई में पिस्टा कस्टरड रसमलाई होगी मेरी आज और मैं प्रोसीजर में नहीं बनाऊगी और मैं इसको चैने में एड़ करूँगी पनीर में इस कस्टड को एड़ करूँगी क्योंकि हम वैसे तो हम कॉन फ्लार को चैने में मिक्स करके बनाते हैं कॉन प्लार के साथ साथ में कस्टर्ड भी उसमें से चेहना बनाऊगी उसके बाद इसे मिल्क में एड़ करके रस्मलाई तयार करोंगी तो मैंने यहां पर फर्स प्रोसीजर में बिल्क का गाय के दूदका मैंने यह पनीर बनाके रखा हुँआ है तो यह छेना मैंने बन लीटर मिल्क से बनाया हुआ है और गाय का दूद थोड़ा पदला होता है लौफएट हो दी है तो उसकी बज़े से इसमें छैने अच्छे बनते हैं और साथी साथ मैंने इसमें 1.2.5 ml के करीब मैंने इसमें कॉन फ्लार लिया है और यहां पर मैंने 1.5 लीटर के करीब पानी लिया है अधिक तर मैं इसके बारे में पहले भी बता चुकी हूँ मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि जब भी हम चैने बनाये या कोई भी इस पंज या रसघुला बनाये भाइट रसखुला तो उसमें मैं हलवाई की टिक आपको आपके साथ शेयर करे mulheres खरे हैं कि हलवाई बगरा, जब भी इस चैने को बनाते हैं तो वह चींशी कं जब हमारा पानी बॉयल हो रहा होता है और छेने भी हमने उसमें एड़ किये होते है तो आप हमारा छेना जो है वो एब्सॉर्ब कर लेता है पानी को और पानी को एब्सॉर्ब करने के साथ तो पानी और सुगर दोनों सॉलूशन बनके दोनों ही चीज अब एब्सॉर्ब कर थेख होता जाएगा तो छ्एहने के अंदर क्रिस्टल बन जाते हैं थंडा होने के बाद जब क्रिस्टल बनेंगे तो छ्एहने हमारा हाट हो जाता है तो चीली हमेशा अपने ध्यान से डाले चीली ज्यादा नहीं होनी चाहिए या तो पानी की क्वांटेटी बढ़ा दे तो यहाँ पर मैंने डेल लीटर पानी लिया है और यहाँ पर मैं यह बड़ा चम्मच में इसमें चीली एड़ कर रही हूँ तो डेल लीटर पानी में मैंने कम से कम 50 ग्राम के करी मैंने चीली ली हुई है तो मैं यहाँ पर यह मेरा जब तक पानी बॉल हो रहा है तो मेरा यह जो चैना है मैं इसको सॉप्ट कर लूगी और यह 2.5 ml मेरा कॉंट लार है इसको इसमें एड़ कर दूँगी और इतना ही मुझे कस्टड इसमें डालना है तो इसमें एक अच्छा सा कलर भी आएगा और साथी साथ इसका टेस्ट अच्छा हो जाएगा क्योंकि इसमें केसर भी है और पिस्ता पाउडर भी है तो मैं इसको सॉप्ट बना के दिखाती हूं तो देखिए यहाँ पर मेरा पानी भी बॉइल हो चुका है और इधर मैंने एक लिटर के करीब बूद दिया है इसको भी मैं बॉइल करने रद दी हूं और इसमें मुझे ड्राइपूर सेट करें असाती साथ मेरा यह डोवी चैना का डोवी तयार हो चुका है देखिए कितना सॉप्ट और कितना अच्छा बनके तयार हुआ है और मैं आज इसे गोल शेप नहीं दूगी मैं स्कॉर सेट दूगी तो मैं यह इस तरह से बना कर रख रही हूं निकालने में थोड़ा टाइम लगता है और इसे आप खास से इस तरह से अगर आपके पास कटर हो तो आप कटर से भी बना सकते लेकिन कटर में काफी बड़े बड़े बनेंगे मेरे पास केसर की बॉक्स थी छोटी डिवी थी तो मैं इसमें इस तरह से रख कर और इसकी शेप बना रही हूं तो मेरा इहां पर पानी भी बॉइल हो चुका है तो मैं इसमें डालती जाओंगी और यह फूल कर काफी बड़े बड़े हो जाते हैं ऐसे ही मैं दो तीन और बना लेती हूं और सारे बना के रखूंगी बन भी और इस तरह से तो देखिए मैंने यहां पर यह सारे एड कर दिया है इसमें और लगभा के लिए 15 मिनट लग जाएंगी इनको बने में और यह बॉइल होकर फूल कर ऊपर की तरफ आ जाएगी फ्लोट करने लगेगी तब मैं आपको दिखाती हूं कि मेरे इस पंच कैसे बनकर तयार हुए जो मुझे चैने को इसमें एड करना है रसमलाई में तो मैंने लगवग यहां पर एक लीटर दूद लिया है इसको अची से बॉइल कर लिया था और इसके बाद मैं इसमें वन कटोरी के करी मैं इसमें चीनी एड करूँगी यह मेरी कटोरी चोटी है तो मैंने इसमें सिर्फ 50 ग्राम के करी मैंने चीनी लिये 50 ग्राम से कम ही लिये बलकि और मैं इसमें एड़ करूँगी केवडा एसेंस जब बॉइल हो जाएगा मेरी रस्मलाई बनके तयार हो जाएगी उसके बाद ही मैं इसमें केवडा एसेंस एड़ करूँगी और एक अच्छा सा कलर आने के लिए मैं इसमें वन ड्रॉप ग्रीन कलर की रालूगी क्योंकि मुझे इसमें से पिस्टा कलर देना है ये पिस्टा कलर का दिखाई दे रस्मलाई मेरी तो देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया है इससे जादा मैं इसको डार्ट नहीं करूँगी दूट में अच्छा सा बॉल आने के बाद में इसमें ड्रायफूर से एड़ करूँगी जिसमें मैंने काजू, बादाम, पिस्टा और चिरोजी लिया हुआ है तो देख सकते हैं यहां पर मेरा दूट बॉल हो चुका है अब मैं इसमें पिस्टा एड़ कर दूँगी डर्स अपने और इसे पांश मट के लिए लगवग इसे बॉल होने दूँगी अच्छे से उबलेगा और यह थोड़ा सा जब यह गाड़ा हो जाएगा इसे हमें ज़ादा गाड़ा नहीं करना है बहुत हलका से 5 मट के लिए इसे बॉल करना है क्योंकि उसके बाद मैं इसमें जब चैना एट करूँगी तो यह कम से कम 5 मट के लिए फिर बॉल होंगे ताकि जो हमारे छैने हैं वो जो मारा मिल्क है उसको एब्सॉर्ब कर ले और एक अच्छी सी रसमलाई बनके तयार हो जाए और यहां पर मैं अपनी छैने दिखाती हूँ आपको आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े होकर और फोल कर रहे हैं उपर कीदा और इसमें जाली भी बनके आ गई है ज्यादा टाइम नहीं लगाए इनकी बनने में आपको दिखाती हैं जो मेरा स्क्वायर सेप में था आप देखिए कितने बड़े बड़े बनकर खूल कर रेड़ी हो चुके हैं लगवक इनमें पांच मुट और लग जाएंगे तब मैं फिर इसकी बात में से बूब में बॉइल करूंगी तो देखिए यहाँ पर मेरी मिल्क भी तयार हो चुका है और मेरी यहाँ पर छैना भी बनके तयार हो गए हैं और काफी फूल चुके है यह तो अब मैं यह अपनी फ्लैम को आफ कर देती हूं और थंड़ा थंड़ा होने के बाद में इसको मिल्क में एड़ करूंगी क्योंकि जो मुझे इसमें पानी है उसको मुझे एक्सिस करना है तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरी रस्मलाई का यह चैना कितना अच्छा और कितना सौट बनके तयार हुआ है अब मैं इसको इसमें एड़ कर दूगी मैंने इनका जो सुगा सीरप न था उसको पानी को लिक्विट फॉर्म को मैंने इसमें से निमूब कर दिया है अगर लगभग इसमें पांच मुट लग जाएंगे से बॉयल होने में तो मैं आपको तो खाती हूँ कि मेरी रस्मलाई कैसे बनके तयार हुआ है और जो हमारा यह सुगा सीरप का पाली भचा है आप इसको अगर इस्तमाल करना चाहते हैं तो आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं किसी भी या अपने सूची का हलबा बनाए उसमें यूज कर सकते हैं या फिर आप इसको दुबारा से चेहना बनाएं तो इसको छान कर फ्रिज में रखनें स्टोर करके तो दुबारा से आप इसको बना सकते हैं अब मैं इसमें थ्री ड्रॉप्स के करीब केबडा एसेंस डाल दूगी और एक अच्छा सा बॉयल आने के बाद मेरी रस्मलाई तयार हो जाएगी लगवग 5 मिनट्स के बाद तो देखिए मेरी यहाँ पर इसको आयर शेप में रस्मलाई बनके तयार हो चुकी है और आप देख सकते हैं कलर में भी इसका कलर कितना अच्छा बनके आया हुआ है आपको पास से दिखाती हूँ और अंदर से भी काफी स्पंजी है तो उमीद करती हूँ कि मेरी यह रसिपी आपको अच्छी लोगी लगी होगी तो मेरे चैनल को लाइक करें और कमेंट्स करें थाती साथ सब्सक्राइब भी जरूर करें तो मैं अपनी ऐसी ही यूनिक रेसिपी में आपसे फिर से मिलती हूँ तब तक के लिए बाई-बाई एंड टेक गया अइसे ही आप लिशन कंट्रेस ब्रंच में संट्रेसिपी कंका सब्सक्राइब शार मात मिलती हूँ तब तक लिए भाय बाई-बाई एंड टेक गया के लुएaker